हेलो माय डियर स्टूडेंट, आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज हम पुनः नई क्लास वापस B.Sc second year and B.Sc BEd second year की ऑप्टिक्स का है ना, ऑप्टिक्स का पार्ट नंबर 33 लेकर आए। एक चीज़ आप ध्यान से माइंड में बैठा लीजिएगा, यहाँ से आपकी यूनिट नंबर सेकंड शुरू हो रही, दोनों के यहाँ से आपके यूनिट नंबर कौन सी शुरू हो रही, सेकंड, यानी पार्ट नंबर 1 से लगाकर 32 तक कंप्लीट आपके यूनिट फर्स्ट चल रही है। एक भी टॉपिक ऐसा नहीं जो आपके छूटा हो, कंप्लीट रूप में आपको टॉपिक मैंने करा दिए है। कैसा आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं वो भी मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी। अब आप, आपका ही काम रहेगा उन चीज़ों का आप अच्छे से क्लियर कीजिएगा, है ना। तो आपके यूनिट फर्स्ट पूरी कंप्लीट है और आज शुरू होने जा रही यूनिट सेकंड। दिमाग में बैठा लीजिए, पार्ट नंबर 33 में ऑप्टिक्स के यूनिट नंबर सेकंड स्टार्ट होने जा रही है, ठीक है। तो आज अपन स्टार्ट करेंगे INTERFERENCE, व्यतिकरण होता है ना, व्यतिकरण, उसके बारे में अपन देखेंगे व्यतिकरण क्या है। फिर उसके बाद अपन पढ़ेंगे PRINCIPLE OF SUPERPOSITION, अध्यारोपण का सिद्धांत क्या होता है, वो चीज़ें अपने को पढ़नी है, है ना। तो आज अपन शुरू करने जा रहे हैं व्यतिकरण। आज का आपका टॉपिक हो जाएगा व्यतिकरण, है ना। यूनिट नंबर सेकंड ध्यान रखिएगा, यूनिट नंबर सेकंड, है ना। आप चाहो तो साइड में लिख सकते हो ऐसे, यूनिट सेकंड व्यतिकरण। अपना टॉपिक क्या हो जाएगा, व्यतिकरण, जिसको अपन बोलेंगे interference. Interference I N T E R, व्यतिकरण। आपको डेफिनेशन पूछ सकते हैं कि व्यतिकरण को डेफिनेशन दीजिए, तो अपन आइए सबसे पहले अपन इसकी डेफिनेशन लिखेंगे INTERFERENCE की। तो अपन इसमें हो जाएगी कि जब समान आवृत्ति की फ्रीक्वेंसी समान हो, है ना, जब समान आवृत्ति की, है ना, फ्रीक्वेंसी समान होनी चाहिए। एक चीज देखिएगा आप, जब फ्रीक्वेंसी सेम हो, यानी जब समान आवृत्ति की दो या दो से अधिक तरंगे, जब समान आवृत्ति की दो या दो से अधिक तरंगे एक ही रेखा के अनुदिश, है ना, कि जब समान आवृत्ति की, एक बार मैं डेफिनेशन लिखा रहा तो फिर मैं आपको समझाऊंगा। जब समान आवृत्ति की दो या दो से अधिक तरंगे एक ही रेखा के अनुदिश किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं, किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर एक साथ, विक्षोभ का मतलब मिलना वहां पर है ना, विक्षोभ यानी अध्यारोपित, विक्षोभ का मतलब क्या हो गया, अध्यारोपित है, एक जगह जाकर मिलना। किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं, हाँ? किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं तो उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ, तो उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ है ना, उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ, उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ उन तरंगों द्वारा, उन तरंगों द्वारा उत्पन्न, उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ उन तरंगों द्वारा उत्पन्न, स्वतंत्र रूप से उत्पन्न, उन तरंगों द्वारा स्वतंत्र रूप से उत्पन्न है ना, उन तरंगों द्वारा स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभ से भिन्न होता है, विक्षोभ से भिन्न होता है, स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभ से भिन्न होता है, अलग होगा। और परिणामी विक्षोभ तरंगों के आयाम, परिणामी विक्षोभ, परिणामी विक्षोभ तरंगों के आयाम, एम्पलीट्यूड है ना, परिणामी विक्षोभ तरंगों के आयाम वे उनके मध्य कला संबंध पर निर्भर करता है, वे उनके मध्य कला संबंध पर निर्भर करता है, कला संबंध पर निर्भर करता है, है ना, वह उनके मध्य कला संबंध पर निर्भर करता है। इस परिघटना को व्यतिकरण कहते हैं। ये इसकी परिभाषा होगी। इस परिघटना को INTERFERENCE कहते हैं ना, इस परिघटना को व्यतिकरण कहते हैं।
ठीक है, ये हो गई इसकी डेफिनेशन। ये घटना आपकी क्या कहलाएगी, व्यतिकरण कहलाएगी। तो चलो आइए आप इसको एक बार और समझिए कि व्यतिकरण क्या है कि जब समान आवृत्ति, ध्यान रखना फ्रीक्वेंसी सेम होगी, आवृत्ति ओमेगा, कि जब समान आवृत्ति की दो या दो से अधिक तरंगे एक ही रेखा के अनुदिश, मतलब एक ही डायरेक्शन में चल रही और किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती है ना, किसी बिंदु पर एक साथ कुछ रिजल्ट उत्पन्न करेगी, तो उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ उन तरंगों द्वारा स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभ से क्या होगा, भिन्न होता है। आपको मैंने मैकेनिक्स के अंदर बताया था, एक डायग्राम बना के INTERFERENCE का ऐसा डायग्राम बना था, आपने देखा हो तो। ये पहली तरंग हो गई, ठीक है, उसी के बाद ये दूसरी तरंग हो गई ऐसे, और फिर ये एक जो रिजल्ट तरंग हुई है ऐसे, तीनों के द्वारा उत्पन्न विक्षोभ अलग अलग है। यही चीज़ है, ये फर्स्ट तरंग है ना, ये सेकंड तरंग और ये थर्ड तरंग, जो परिणामी तरंग है आपकी, परिणामी तरंग। ये डायग्राम बनाया था आपने मैकेनिक्स के अंदर देखना, तो सभी के लिए अलग अलग हो रहा है ना। तरंगों द्वारा स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभ से भिन्न भिन्न होता है, और परिणामी विक्षोभ है वो तरंगों का आयाम ए और उनके मध्य फाई जो है ना, उनके मध्य कला संबंध पर निर्भर करता है। इसी परिघटना को अपन क्या बोलेंगे, व्यतिकरण कहते हैं। और आपको पता है व्यतिकरण दो प्रकार का, जहां पर आयाम और तीव्रता अधिकतम वो संपोषी व्यतिकरण, जहां आयाम और तीव्रता न्यूनतम यहाँ इस जगह वो क्या कहलाएगा आपका, विनाशी व्यतिकरण कहलाएगा। तो बस आपको ऐसे कैसी ये डेफिनेशन छापनी है। अब अपन इसमें एक टॉपिक शुरू करेंगे, अध्यारोपण का सिद्धांत। ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो अपन अध्यारोपण का सिद्धांत पढ़ रहे हैं ना, वो प्रकाश से रिलेटेड ऑप्टिक्स है, और वहां अपन ने पढ़ा था वो मैकेनिक्स में, मैकेनिक्स में लगता है, यहाँ पर प्रकाश है, यहाँ पर प्रकाश किरण आगे की तरफ गतिशील हो रही, वहां पर अप्रगामी तरंग या प्रगामी तरंग थी अपने पास, है ना। तो अब अपन पढ़ेंगे अध्यारोपण का सिद्धांत, PRINCIPLE OF SUPERPOSITION, है ना। तो आपका टॉपिक हो जाएगा अध्यारोपण का सिद्धांत, PRINCIPLE OF SUPERPOSITION, अध्यारोपण का सिद्धांत, अध्यारोपण का सिद्धांत, principle of superposition, principle of superposition, superposition है ना। अध्यारोपण का सिद्धांत, अध्यारोपण का सिद्धांत जनरली आपको पता है क्या होता है, है ना, और यहाँ क्या है उसको अपन देखेंगे, है ना, कि जनरली अध्यारोपण का सिद्धांत क्या होता है कि जब दो या दो से अधिक तरंगें माध्यम में चलती हुई एक साथ किसी बिंदु पर मिलती हैं तो उनका जो उनका जो परिणामी विस्थापन होगा वो अलग-अलग तरंगों के विस्थापनों के योग के बराबर होता है। ये मैंने आपको मैकेनिक्स में जब आप लोग बीएड फर्स्ट ईयर में थे ना तब मैंने आपको बताई थी। अब यहाँ डेफिनेशन वही रहेगी लेकिन प्रकाश के अंदर यानी ऑप्टिक्स के अंदर अपन उस डेफिनेशन को कैसे सेट करते हैं, चलो आइए। तो अपन इसमें लिखेंगे कि जब दो या दो से अधिक तरंगें, जब दो या दो से अधिक तरंगे है ना, जब दो या दो से अधिक तरंगे एक साथ किसी उभयनिष्ठ क्षेत्र से गुजरती हैं, एक साथ किसी उभयनिष्ठ क्षेत्र से गुजरती हैं, एक साथ किसी उभयनिष्ठ क्षेत्र से गुजरती हैं, है ना, किसी उभयनिष्ठ क्षेत्र से गुजरती हैं और किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं, और किसी बिंदु पर और किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं, किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं, है ना, किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं, तो उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ, तो उस बिंदु पर उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ है ना, उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ परिणामी विक्षोभ विभिन्न तरंगों के कारण, अलग अलग तरंग है तो विभिन्न तरंगों के कारण, विभिन्न तरंगों के कारण उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ विभिन्न तरंगों के कारण, विभिन्न तरंगों के कारण स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभों के, स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभों के, स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभों के, है ना, स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभों के सदिश योग के बराबर होता है, सदिश योग के बराबर होता है, है ना, सदिश योग के बराबर होता है। इसे अध्यारोपण का सिद्धांत कहते हैं, इसे अध्यारोपण का सिद्धांत कहते हैं, इसे अध्यारोपण का सिद्धांत कहते हैं।
ये हो गया आपका अध्यारोपण का सिद्धांत। देखो लिखना भी पड़ेगा क्योंकि आप लोग के पास कंप्लीटेड कोई मटेरियल भी होने चाहिए। जब तक आपके पास मैटर नहीं होगा आप उन चीज़ों को समझोगे कैसे, है ना। तो अध्यारोपण का सिद्धांत वही प्रकाश के अंदर मैंने आपको पहले समझा दिया, ऑप्टिक्स के अंदर अपन कैसे देखेंगे। तो चलो आइए एक बार इसको अपन समझते हैं कि अब इसमें देखिएगा जो ही आपको चीज़ें लिखनी जो मैं लिखा रहा हूँ, अब इसमें अपन फॉर्मूला भी निकालेंगे, अलग अलग दो तरंगे लेंगे उनका अलग होगा, फिर जो परिणामी तरंग निकलेगी उसका मान अलग, ये सारी चीज़ें अपन इसमें निकालेंगे। तो जब दो या दो से अधिक तरंगे एक साथ किसी उभयनिष्ठ क्षेत्र से गुजरती है ना, और किसी बिंदु पर एक साथ विक्षोभ उत्पन्न करती हैं, तो उस बिंदु पर जब दो या दो से ज़्यादा तरंगें इस बिंदु में मिल रही है तो उस बिंदु पर परिणामी विक्षोभ विभिन्न तरंगों के कारण स्वतंत्र रूप से उत्पन्न विक्षोभों के सदिश योग के क्या होता है, बराबर होता है। ये अध्यारोपण का सिद्धांत है। अब देखिए अपन देखते हैं इसका फॉर्मूला कैसे बनेगा कि यदि किसी बिंदु पर, यदि किसी बिंदु पर, है ना, कि यदि किसी बिंदु पर विभिन्न तरंगों द्वारा उत्पन्न विक्षोभ क्रमशः, यदि किसी बिंदु पर विभिन्न तरंगों द्वारा, विभिन्न तरंगों द्वारा उत्पन्न विक्षोभ क्रमशः, विभिन्न तरंगों द्वारा उत्पन्न विक्षोभ क्रमशः, है ना, यदि किसी बिंदु पर विभिन्न तरंगों द्वारा उत्पन्न विक्षोभ क्रमशः E one E two E three हो तो, E one E two E three हो तो परिणामी विक्षोभ क्या हो जाएगा आपको पता है, परिणामी विक्षोभ, परिणामी विक्षोभ कितना हो जाएगा कि कैपिटल ई बराबर E one plus E two plus E three plus ऐसे कंटिन्यू चलेगा, है ना। या इसी को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं वेक्टर हटाकर ई बराबर E one plus E two plus E three. अब अपन इसका मान निकालेंगे कंटिन्यू, है ना, यहाँ तक ठीक है। अब अपने पास क्योंकि स्पेस कम है तो ऊपर से अपने को बोर्ड मिटाना पड़ेगा। एक चीज़ आप और देखिए कि जब समान आवृत्ति की, व्यतिकरण का यहाँ पर रोल रहेगा कि जब समान आवृत्ति की दो या दो से अधिक तरंगे एक ही साथ एक ही बिंदु पर अध्यारोपित होती हैं तो वहाँ पर परिणामी तीव्रता अधिकतम भी होती है या किन्हीं बिंदु पर क्या होती है, न्यूनतम होती है। इसका भी अपन व्यतिकरण बोल सकते हैं। व्यतिकरण की परिभाषा एक और चेंज हो सकती है ना, तो ये आप ध्यान रखिएगा कि जब समान आवृत्ति की तरंगें एक ही दिशा में संचरित होती हुई अध्यारोपित होती हैं तो माध्यम के किसी बिंदु पर प्रकाश की तीव्रता अधिकतम या किसी बिंदु पर क्या होती है, न्यूनतम होती है। यह घटना कहलाएगी व्यतिकरण कहलाएगी। यहाँ तक ठीक है, ये हो गया। अब मैं ऊपर से मिटा रहा हूँ, है ना, तो अब मैं यहाँ पर दो तरंगे लूँगा। ये तो इसकी डेफिनेशन हो गई। अब अपन इसका टॉपिक सॉल्व कर रहे हैं इसी के अंदर। तो अपन क्या करते हैं, दो तरंग लेते हैं, उन्हीं को देखते हैं। यस, डायग्राम से लेते हैं अपन।
हम्म क्या हो जाएगा अपने पास कि ये दो तरंगे हैं जो कहीं जाकर ऐसे मिलती हैं ना, दो तरंगे अपने पास ऐसे तो किसी एक बिंदु पर जाकर मिलती है ऐसे, है ना, ठीक है, किसी एक बिंदु पर जाकर मिल रही है, है ना। और S1 और S2, S1 और S2 दो कला संबंध है, ये इसके पतांतर हो गए x1 और x2, है ना, ये इसके पतांतर हो गए और एक P बिंदु पर जाकर मिलती है। इस डायग्राम को आपको प्लॉट करना है कि S1 S2 स्रोत से निकलती हुई दो तरंगे x1 और x2 पतांतर को तय करती हुई P बिंदु पर मिलती है। तो अब आगे क्या हो रहा है देखिए आप कि माना किसी माध्यम में, माना किसी माध्यम में, है ना, माना किसी माध्यम में, इसको ना ऐसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, है ना, कि माना किसी माध्यम में दो बिंदु प्रकाश स्रोत, माना किसी माध्यम में दो बिंदु प्रकाश स्रोत, दो बिंदु प्रकाश स्रोत S1 व S2 है, है ना। माना किसी माध्यम में दो बिंदु प्रकाश स्रोत कौन कौन से हैं, S1 तथा S2 हैं, जिनसे उत्पन्न तरंगों की आवृत्ति, जिनसे उत्पन्न तरंगों की आवृत्ति क्या है, समान है। उत्पन्न तरंगों की फ्रीक्वेंसी जो है ना, आवृत्ति वो सेम है, मतलब दोनों के लिए अपन ओमेगा लिखेंगे, एक चीज ध्यान रखिएगा, है ना, दोनों लेंगे तो दोनों के लिए अपन क्या लिखेंगे, ओमेगा लिखेंगे। कि उत्पन्न तरंगों की आवृत्ति समान है तथा आयाम क्रम से इनके एम्पलीट्यूड जो है ना वो अपन मान लेंगे, तथा आयाम क्रम से एम्पलीट्यूड है ना वो क्या ले रहे हैं अपन, आयाम क्रम से ई जीरो वन व ई जीरो टू है। आयाम समझते हो ना, आयाम का मतलब ये किसी तरंग का मैक्सिमम विस्थापन, ऐसे अपन ग्राफ बनाते हैं ना तो ये चीज, ये इसका आयाम होता है, कितनी मैक्सिमम विस्थापित हो रही है वही इस तरंग का क्या कहलाएगा, आयाम कहलाएगा, ठीक है ना। तथा आयाम क्रम से क्या हो गया आपके पास, ई जीरो वन वे ई जीरो टू है। अब देखिए आगे क्या हो जाएगा अपने पास कि यदि प्रकाश स्रोत, यदि प्रकाश स्रोत S1 तथा S2 से उत्सर्जित है ना, कि यदि प्रकाश स्रोत S1 तथा S2 से उत्सर्जित तरंगों की प्रारंभिक कलाएं क्रमशः S1 तथा S2 से उत्सर्जित तरंगों की प्रारंभिक कलाएं क्रमशः प्रारंभिक कलाएं क्रमशः तरंगों की प्रारंभिक कलाएं क्रमशः फाइव वन तथा फाइव टू हो, क्रमशः फाइव वन तथा फाइव टू हो, है ना, तरंगों की प्रारंभिक कलाएं क्रमशः फाइव वन तथा फाइव टू हो तथा इनमें एक्स वन तथा एक्स टू दूरी पर स्थित तथा इनमें एक्स वन तथा एक्स टू दूरी पर स्थित है ना, तथा इनमें एक्स वन तथा एक्स टू दूरी पर स्थित बिंदु P पर उत्पन्न विक्षोभ को, बिंदु P पर उत्पन्न विक्षोभ को निम्न समीकरण द्वारा देते हैं। उत्पन्न विक्षोभ को निम्न समीकरण द्वारा दिया जाता है ना, निम्न इक्वेशन द्वारा दिया जाता है। देखिएगा इक्वेशन क्या बनेगी अपनी, कि सबसे पहली है ना, ई वन बराबर ई वन बराबर E zero one sine omega t minus K X one plus phi one, ना, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। और ई टू बराबर क्या हो जाएगा, ई टू बराबर ई जीरो टू साइन, वही है ना, E zero two sine omega t minus K X two plus phi two, समीकरण नंबर दो। ठीक है, ये होगी समीकरण नंबर दो, जहां ओमेगा बराबर क्या है, जहां ओमेगा बराबर टू ए अपॉन टी या टू पाई एन। ठीक है, यही चीज़ होती है। और एक आपके पास क्या हो जाएगा, के बराबर two pi upon lambda, के बराबर कितना है, two pi upon lambda, lambda wavelength है, लेमडा क्या हो गया आपको पता है, वेवलेंथ। ठीक है, तो अध्यारोपण के सिद्धांत से क्या हो जाएगा, वापस वो PRINCIPLE OF SUPERPOSITION, अध्यारोपण के सिद्धांत से, है ना, अध्यारोपण के सिद्धांत से अपन क्या करेंगे, एक बार वापस आप इनको समझ लीजिए, फिर अपन वहाँ तक चलते हैं कि अपने पास ये डायग्राम बना। फिर अपन ने क्या किया कि माना किसी माध्यम में दो बिंदु प्रकाश स्रोत कौन कौन से, एस वन और एस टू है, जिनसे उत्पन्न तरंगों की आवृत्ति ओमेगा लिए अपन दोनों जगह है ना, आवृत्ति क्या है, समान है, तथा आयाम क्या है इनके, ई जीरो व ई जीरो टू है, ठीक है। यदि प्रकाश स्रोत एस वन तथा एस टू से उत्सर्जित तरंगों की प्रारंभिक कला क्या हो, फाइव वन और फाइव टू, कला अपन ऐसे बताते हैं, फाइव फेज है ना, फाइव वन और फाइव टू हो, तथा इनसे एक्स वन तथा एक्स टू दूरी पर स्थित किसी बिंदु पी पर उत्पन्न विक्षोभ को निम्न समीकरण द्वारा देंगे। ई वन बराबर पहली तरंग हो गई ई जीरो वन, यहाँ पर हमेशा आयाम होता है sine omega t minus k x one plus phi one, ठीक है। फिर इसी प्रकार ये क्या हो जाएगी, ई टू बराबर E zero two sine omega t minus k x two plus phi two, जहाँ ओमेगा क्या है उसकी आवृत्ति हो गई, के बराबर टू पाई लेमडा। अब अपन अध्यारोपण के सिद्धांत से दोनों समीकरणों को जोड़ रहे हैं, ये पूरा कंप्लीट है, इधर से मैं मिटा रहा हूँ ना, स्पेस कम है अपने पास, तो इधर से अपन मिटाते हैं इसको। अब अपन इन दोनों इक्वेशन को जोड़ लेते हैं, है ना, तो अपने पास क्या हो जाएगी, इसकी परिणामी तरंग प्राप्त हो जाएगी। तो आइए जोड़ लेते हैं इनको, यस जोड़िए, तो क्या हो जाएगा आपके पास, ई बराबर E one plus E two, E बराबर E one plus E two, ठीक है। मान पुट कीजिए आप, तो ई बराबर ई वन का मान कितना है, E zero one sine omega t minus k x one plus phi one, ठीक है, प्लस ई जीरो टू, है ना, दूसरा मान लिखिए आप, हम्म, एक काम करते हैं अपन इसको है ना मिटा लेते हैं, E zero two sine omega t minus k x two plus phi two, है ना, यहाँ से मैं ये भी मिटा रहा हूँ, थोड़ा स्पेस कम है तो ये भी खाली कर देता हूँ मैं, है ना। E zero two sine omega t minus k x two plus phi two, ठीक है, ये लिख लिया। इसको पूरे को मिटा देते हैं ना, दोनों समीकरण अपन ऐड कर ली। अब अपने पास दोनों समीकरण लिख ली ऐड करके, तो नई चीज़ क्या हो जाएगी अपने पास, हम्म, एक चीज़ देखिएगा आप, अपन यहाँ पर है ना इनको एक साथ कर लेते हैं, इनको दोनों को एक साथ कर लेते हैं ना, जिससे सीधा रहेगा। तो एक बार इसको और पुनः लिखूंगा मैं, ई बराबर E zero one sine omega t minus, यहाँ से माइनस कॉमन ले लेता हूँ, क्या हो जाएगा आपके पास k x one minus phi one, ठीक है, प्लस इसी प्रकार E zero two sine omega t, यहाँ से आप माइनस कॉमन ले लीजिए तो k x two minus phi two, ठीक है। अब एक फॉर्मूला बन रहा है, देखो इसको आप ए ले लीजिए, इसको बी, तो साइन ए माइनस बी, इसी प्रकार इधर भी sine A minus B, sine A minus B का फॉर्मूला क्या होता है आपको लगाना है यहाँ पर, तो sine A cos B minus cos A sine A, तो आपके पास फॉर्मूला हो जाएगा ई बराबर ई बराबर ई जीरो वन, है ना, ई जीरो वन को आप चाहो तो कॉमन ले सकते हो, E zero one sine omega t dot cos k x one minus phi one minus E zero one cos omega t dot sine k x one minus phi one, ठीक है। एक तो ये हो गया। फिर इसी प्रकार दूसरा मान भी लिखेंगे अपन कि plus E zero two sine omega t sine omega t cos k x two minus phi two, है ना, dot minus cos omega t dot sine k x two minus phi two, है ना। दोनों मान लिख दिया अपन ने, एक प्लस लिख दिया एक माइनस लिख लिया। अब आप देखिए आगे क्या हो जाएगा अपने पास कि अगले स्टेप अपन क्या करते हैं, साइन ओमेगा टी कॉमन ले लेते हैं। साइन ओमेगा टी एक साथ कॉमन लेंगे और माइनस कोस ओमेगा टी एक साथ कॉमन लेंगे। तो आप इसमें देखिएगा साइन ओमेगा टी कहाँ कहाँ पर आ रहा है, एक तो ये देखिएगा आप यहाँ पर साइन ओमेगा टी आ रहा है, एक यहाँ पर आपके पास साइन ओमेगा टी आ रहा है। तो आपके पास जो नई समीकरण बनेगी ना वो ऐसे बन जाएगी, ई बराबर अगर आप साइन ओमेगा टी कॉमन ले लेते हो है ना, तो यहाँ से तो क्या बच जाएगा आपके पास E zero one cos k x one minus phi one, है ना, cos k x one minus phi two plus यहाँ से क्या बच जाएगा plus E zero two cos k x two minus phi two, ठीक है। ये चीज़ हो गई कंप्लीट, ये कंप्लीट हो गया। अब आप एक चीज़ एक का बचे हुए हैं ना कोस ओमेगा टी कॉमन ले लीजिए। अगर आप यहाँ से माइनस ई जीरो टू, अगर आप यहाँ से minus cos omega t common ले लेते हो तो अंदर क्या बच जाएगा आपके पास यहाँ से तो E zero one sine k x one minus phi one plus E zero two sine k x two minus phi two, ये आपके पास सारी कंप्लीटेड हो गई। इसको बना लीजिए आप समीकरण नंबर तीन। ये पूरी है ना लाइनें देखिए आप ध्यान से, लाइनें पूरी आपके बड़ी बड़ी चल रही, तो ये चीज़ आप ध्यान से देखिए और इसको अपन बना लेते हैं समीकरण नंबर तीन, है ना। अब कुछ यहाँ पर अपन वैल्यूज मानेंगे और उस वैल्यूज के अनुसार इसका मान क्या हो जाएगा आपका चेंज हो जाएगा, है ना। यस, देखिए आपके पास जो समीकरण तीन बनी वो कैसे आ गई, पूरी इस प्रकार आ गई। क्या किया एक बार पुनः अपन समझते हैं कि अपने को पता है कि ई बराबर क्या होता है, E one plus E two, तो ई बराबर ई जीरो वन ये पूरा मान है ना, sine omega t minus k x one plus phi one plus इसकी जगह E zero two sine omega t minus k x two plus phi two. अब एक काम कीजिए, अपन ने यहाँ से इनमें से माइनस बाहर कॉमन ले लिया, इसको पूरे को एक सेटअप बनाया है ना, तो ये देखिए ई बराबर E zero one sine omega t, तो ऐसा कैसे ही माइनस यहाँ से कॉमन आया तो ये पूरा ब्रैकेट में क्या होगा k x minus phi one. फिर आगे चलिए plus E zero two sine omega t, ऐसा कैसे ही माइनस बाहर कॉमन, तो यहाँ से क्या हो गया k x two minus phi two, ये चीज़ बन गई। अब अपन नीचे आए, नीचे आने का मतलब अपन यहाँ पर क्या लगा रहे हैं, साइन ए कोस बी का सूत्र, यहाँ पर अपन क्या लगा रहे हैं, sine A minus B, sine A minus B का सूत्र। तो आपको पता है साइन ए माइनस बी का सूत्र क्या होता है, sine A sine B minus cos A cos B, वही लगा। तो आप देखिए E zero one sine omega T cos K X one phi one minus E zero one, अब ये cos omega T sine K X one minus phi one. अब ऐसा कैसे इसमें भी लगाया, ये पूरा आपका ए हो गया और ये पूरा आपका कितना हो गया, बी हो गया। तो वापस देखिए आप प्लस ई जीरो टू एक बार sine omega T cos K X two minus phi two minus E zero two एक बार cos omega T sine K X two minus phi two, ये आपकी पूरी एक इक्वेशन हो गई, ठीक है। फिर अगली इक्वेशन देखिए आप, अगले में अपन साइन ओमेगा टी जिस जिसमें एक इसमें रहा और एक इसमें रहा, उसको अपन ने कॉमन ले लिया, तो आपकी समीकरण अंदर ऐसे आ गई। इसी प्रकार यहाँ पर अगले स्टेप में ये जो दो पद बचे हुए उसके अंदर कोस ओमेगा टी कॉमन ले लिया। तो सबसे पहले देखिए यहाँ से अगर साइन ओमेगा टी अपन कॉमन ले तो यहाँ से क्या बच गया, E zero one cos K X one minus phi one. एक यहाँ से देखिए आप E zero two cos K X two minus phi two, ठीक है। फिर उसके बाद ये दोनों पद बच गए, इन दोनों पद में minus cos omega T common ले लिया, तो यहाँ से तो क्या बच गया E zero one sine K X one minus phi two plus यहाँ से क्या बच गया E zero two sine K X two minus phi two. अब अपन इस पूरे मान को छोटा कर देंगे, आपको पता ना अपन हर बार इसे मान के करते हैं, इस पूरे मान को इसी प्रकार इस पूरे मान को भी मान लेंगे। यहाँ तक ठीक है। बोर्ड को मैं ऊपर से मिटा रहा हूँ, पता है ना पहले एक बार अपना ऐसे भर गया था बोर्ड, अब क्योंकि इक्वेशंस लंबी थी इसलिए अपन ने पूरा इसको संलग्न लिया। अब आगे क्या हो जाएगा, आइए आप पुनः इसको अपन ने समीकरण तीन बना लिया ना, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसको अपन ने क्या बना लिया, समीकरण तीन। अब अपन कुछ वैल्यू मानते हैं, माना ए कोस थीटा है ना, कि माना ए कोस थीटा बराबर ये पूरा मान आपका बराबर हो जाएगा इस पूरे मान के बराबर E zero one cos K X one minus phi one plus E zero two cos K X two minus phi two, है ना, equation number A, E zero two cos K X two minus phi two तथा ए साइन थीटा, ये मान रहे हैं ना, तथा ए साइन थीटा बराबर किसके बराबर हो गया, इस पूरे को ना ए साइन थीटा, पूरा साइन की टर्म से इसको अपन ने सीधा थीटा से लिख दिया, तो ई जीरो वन बराबर E zero one sine K X one minus phi one plus E zero two sine K X two minus phi two, है ना, ये मान लिया आपने समीकरण बी। तो अब मैं क्या करूंगा, समीकरण तीन से, समीकरण तीन में आप मान लिख दीजिए, तो समीकरण तीन से आपके पास क्या इक्वेशन हो जाएगी, यस, वैल्यू पुट कीजिए तो ई बराबर देखिएगा साइन ओमेगा टी ऐसे का ऐसे ही, इसके जगह क्या हो जाएगा आपको पता है ए कोस थीटा, है ना, A cos theta plus minus अगले स्टेप में कोस ओमेगा टी आपका ऐसा का ऐसे ही, और पीछे की जगह क्या हो जाएगा A sine theta, A sine theta, है ना। अब आप एक काम कीजिए, इस समीकरण की जरूरत नहीं, अब इसको मिटा देते हैं अपन और इसको अच्छे से सेट कर लेते हैं अपन, है ना। इस समीकरण को अपन सीक्वेंस के रूप में सेट करेंगे, क्योंकि ये दो अलग अलग तरंगों का था, ये मान दो अलग अलग तरंगों का, अपन रिजल्टेंट निकाल रहे तो रिजल्टेंट में अपन ऐसे ले लिया। तो आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ई बराबर दोनों में ए कॉमन है, ए यहाँ पर दोनों तरंगों का परिणामी आयाम आ गया। देखिए E zero one E zero two क्या है, दोनों तरंगों का अलग अलग आयाम है। E zero one E zero two क्या है, दोनों तरंगों का अलग अलग आयाम, लेकिन यहाँ पर जो कैपिटल ए लिया ना वो इनका रिजल्टेंट आयाम हो जाएगा। ए यहाँ से तो क्या बच गया आपको पता है, sine omega t cos theta minus यहाँ से क्या बच गया cos omega t sine theta. तो एक आप चीज़ देखिए, देखो sine A cos B minus cos A sine B, यानी साइन ए माइनस बी का सूत्र हो गया। साइन ए माइनस बी का होने का मतलब ई बराबर A sine omega t minus theta, ये हो जाएगी आपके पास रिजल्टेंट समीकरण। अध्यारोपण का सिद्धांत क्या कहता है कि जब दो या दो से अधिक तरंगें जाकर किसी बिंदु पर अध्यारोपित होकर टकराती हैं तो इस बिंदु पर जो परिणामी आयाम है वो उन तरंगों के अलग-अलग आयामों के क्या होता है, योग के बराबर होता है। ये चीज़ थी और ये अपन ने निकाल लिया। आप ध्यान से देखिएगा, जब दो या दो से अधिक तरंगें चली और अधिक तरंगें जाकर किसी बिंदु पर मिलती हैं तो वहाँ पर ये परिणामी आयाम आपको ये मिल जाता है। जो परिणामी विस्थापन और परिणामी विक्षोभ ई बराबर A sine omega t minus theta है ना। ये देखिए आप sine omega t cos theta minus cos omega t sine theta, ये साइन ए माइनस बी का सूत्र है, ये मान अपन ने यहाँ पुट कर लिया। तो अपन लिखेंगे कि समीकरण चार, अभी समीकरण से अपन कुछ वैल्यू सोल्व करेंगे, ये भी काम आएगी। देखिए आप कि समीकरण चार आगे आप लिख देना, समीकरण चार दो तरंगों के अध्यारोपण के कारण, समीकरण चार दो तरंगों के अध्यारोपण के कारण, है ना, कि समीकरण चार दो तरंगों के अध्यारोपण के कारण उत्पन्न परिणामी तरंगी के समीकरण को प्रदर्शित करती है। उत्पन्न परिणामी तरंग के समीकरण को, है ना, समीकरण चार दो तरंगों के अध्यारोपण के कारण उत्पन्न परिणामी तरंग के समीकरण को प्रदर्शित करती हैं, को प्रदर्शित करती हैं जिसका आयाम, जिसका आयाम तो क्या हो, ये ये परिणामी तरंग का आयाम है ना, जिसका आयाम ए तथा परिणामी कला कोण थीटा है, तथा परिणामी कला कोण थीटा है, ठीक है। जिसका आयाम तो कितना हो जाएगा ए, और उसका परिणामी कला कोण कितना हो जाएगा, उसका परिणामी कला कोण थीटा है, है ना। तो इन चीज़ों को आप ध्यान से देखिएगा। अब अपन क्या करेंगे, ये देखिए आप E zero one E zero two दोनों तरंगों के जो आयाम है, लेकिन परिणामी आयाम यहाँ पर कैपिटल ए हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद थीटा इसका परिणामी कला कोण है, जबकि फाइव वन और फाइव टू जो है ना वो दोनों तरंगों के कला कोण थे। अब अपन क्या करेंगे, इसके परिणामी आयाम का मान निकालेंगे। कैपिटल ए का मान इन दोनों समीकरणों से निकलेगा ना, कैसे निकलेगा वो अपन आगे वाले पार्ट में देखेंगे, लेकिन यहाँ तक फिलहाल इतना सही। अध्यारोपण का सिद्धांत और उससे जो परिणामी तरंग बनती है वो अपने निकाल ली। अब और भी इसमें कुछ ये टॉपिक अभी कंप्लीट नहीं हुआ, कुछ और अपने को लॉजिक है वो भी इसके अंदर देखना है कि जो परिणामी अध्यारोपण का चीज़ें बनेगी वो कैसे क्या बनेगी, है ना, वो सारी चीज़ें देखनी। सबसे पहले अपन निकालेंगे इसमें परिणामी आयाम, परिणामी आयाम की गणना करेंगे। फिर उसके बाद अपन निकालेंगे परिणामी तीव्रता, इंटेंसिटी, जिसको अपन इस आई से लिख दे, आई जो होती है ना वो आयाम के वर्ग के समानुपाती होती है। आई जो होती ना वो आई आपके क्या होती है, आयाम के वर्ग के समानुपाती होती है, ठीक है। ये चीज़ निकालना आपको। फिर उसके बाद अपन विनाशी व्यतिकरण, संपोषी व्यतिकरण, यहाँ पर व्यतिकरण की स्टेज निकालेंगे, विनाशी व्यतिकरण और संपोषी व्यतिकरण। संपोषी व्यतिकरण किसे कहते हैं, जहाँ पर तीव्रता अधिकतम हो और जहाँ तीव्रता न्यूनतम हो वो क्या हो जाता है, विनाशी व्यतिकरण होता है। तब जाकर आपका टॉपिक पूरा कंप्लीट होगा, है ना। तो यहाँ तक जो आपका बनाना वो आप चीज़ें देख लीजिए, इनको ध्यान से, ना, ये क्वेश्चन काम आएगी अपने। तो ये अपन अगले वाले पार्ट में देखेंगे। और आज अगर आप क्वेश्चन देखना चाहो तो आपका आज का क्वेश्चन हो जाएगा पूरा कंप्लीटेड, जो क्वेश्चन बनेगा ना वो मैं आपको लिखूंगा बाद में। एक अपना और एक चीज़ और हो जाए ना इसमें, अगले वाले पार्ट में हो जाएगी वो अपनी कंप्लीट। फिर अपने पास है ना, तो आप क्वेश्चन लेकर जाओ तो एक क्वेश्चन तो हो जाएगा आपका कि व्यतिकरण की घटना को समझाइए, व्यतिकरण की घटना को समझाइए, है ना, व्यतिकरण की घटना को समझाइए। और नंबर दो, अध्यारोपण के सिद्धांत को समझाइए। दो क्वेश्चन है फिलहाल, आप इनको तो सेटअप कीजिए। PRINCIPLE OF SUPERPOSITION, अध्यारोपण के सिद्धांत को समझाइए, है ना। ये फिलहाल दोनों क्वेश्चन तो आप कीजिए, व्यतिकरण की घटना और PRINCIPLE OF SUPERPOSITION, है ना।
इन चीज़ों को देखिएगा आप, फिर अपने पास जो भी चीज़ें कंप्लीट होगी उनको अपन देखेंगे अच्छे से कंप्लीट। तो देखिए एक चीज़ आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको बार बार नहीं कहूँगा कि ऑप्टिक्स के अंदर आपको सिर्फ किरणों का खेल है। स्टार्टिंग जो यूनिट फर्स्ट थी आपकी पूरी इमेज पर डिपेंड थी, कैसे क्या इमेज बन रहा था, है ना, किस प्रकार इमेज बन रहा, कैसे इमेज सेटअप हो रहा, वो सारी चीज़ें आपको वहाँ देखनी। तो अपन ने पूरा कोशिश किया कि एक भी दिक्कत नहीं, पतले लेंस से अपवर्तन हो, चाहे मोटे लेंस से अपवर्तन हो, या इमेज में त्रुटि आ रही है, गोलीय विपतन स्फेरिकल अबरेशन हो, या वर्ण विपतन क्रोमेटिक अबरेशन हो, वो सारी चीज़ें अपने कंप्लीटली सोल्व कर ली, है ना। हाइगेन नेत्रिका हो, चाहे रेम्सडेन नेत्रिका हो, चाहे स्टार्टिंग था आपका फर्मेट प्रिंसिपल हो, चाहे अविपत्ति बिंदु हो, एप्लानेटिक पॉइंट, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो मैंने आपको पूरा कंप्लीटेड सोल्व करके लिखा है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब आप यहाँ का इमेज का ही है, लेकिन इमेज का कोई दूसरा पार्ट चलेगा, जैसे यंग डिरिचलेट प्रयोग आपके सेकंड यूनिट में क्या आ जाएगा, यंग डिरिचलेट एक्सपेरिमेंट जो अपन ने पढ़ा हुआ है, यंग का एक्सपेरिमेंट, है ना। फिर न्यूटन्स रिंग, न्यूटन्स रिंग के बारे में पढ़ेंगे। फिर अपन माइकलसन INTERFERENCE, व्यतिकरण से रिलेटेड माइकलसन INTERFERENCE कैसे होता है, है ना। फिर अपन पढ़ेंगे फेब्र फेब्री फेरो INTERFERENCE, है ना, ये चीज़ें अपन पढ़ेंगे। इसलिए डायग्राम को आप, है ना, ऑप्टिक्स का मतलब ही क्या है, डायग्राम को बारीकी से देखिए। मैंने पूरी कोशिश की आपके सामने डायग्राम पूरा कंप्लीटेड बनाया, बस आप उस डायग्राम को अपने को बारीकी से देखना है और उसमें क्या क्या चीज़ें पूछी गई है ना, क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे इमेज बन रहा है और क्या निकालना, वही अपने को सारी चीज़ें देखनी है ना। तो बस आपको दिक्कत कहीं नहीं आनी चाहिए, बस यही चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जो भी इसमें कमियाँ आपको पूरी करनी है ना। यूनिट फर्स्ट में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, और भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है ना तो अपन उसको भी कंप्लीट करेंगे, है ना, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और अब ये अध्यारोपण का सिद्धांत जो अपन ने शुरू किया अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, ध्यान रखिएगा। अपने पास जो समीकरण आई ना, ई बराबर A sine omega t minus theta, जहाँ पर ए परिणामी आयाम, तो अभी अपन परिणामी आयाम का मान निकालेंगे, ए कितना होगा। फिर उसके बाद एक आपके पास आई हुई कैपिटल आई परिणामी तीव्रता, कैपिटल आई आपके पास क्या आई हुई है, परिणामी तीव्रता यानी रिजल्टेंट इंटेंसिटी, तो वो भी अपन निकालेंगे। जो रिजल्टेंट इंटेंसिटी यानी परिणामी तीव्रता जो आ रही है उसका मान कितना होगा वो भी अपन निकालेंगे। फिर उसके बाद अपने पास दो निष्कर्ष निकलेंगे, है ना, उन दोनों निष्कर्ष, हालांकि मैं आपको बताता रहूँगा, कोई दिक्कत नहीं। अब जब थर्टी फोर वाला पार्ट कंप्लीट बताएंगे ना, तब मैं आपको बता दूंगा उसमें कि कैसे क्या चीज़ें अपने सामने आ रही है ना, तो आपको समस्या कोई नहीं आएगी, है ना। तो आज के लिए बस इतना सा ही। इस व्यतिकरण को और अध्यारोपण के सिद्धांत को आप कंप्लीट तरीके से समझिएगा, और कोई भी दिक्कत आई तो आप मेरे को पूछ सकते हो। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।